देखिए, नए यूट्यूबर को एग्जैक्ट क्या करना चाहिए अभी के टाइम में कि जल्दी से ग्रोथ मिल जाए। अगर आप एक नए यूट्यूबर हैं, फ्रेश, मतलब आपको कुछ मालूम नहीं है, आपका चैनल ग्रो नहीं हो रहा है, सब्सक्राइबर पूरे नहीं हो रहे हैं, वॉच टाइम पूरा नहीं हो रहा है, क्या करना चाहिए आपको, यही चीज़ मैं आज आपको बताने वाला हूं। और इस वीडियो को पूरा ज़रूर देख लीजिएगा। मैं अपना छः वर्षों का अनुभव आपके साथ शेयर कर रहा हूं, जो अनुभव आपको कुछ सेकंड कुछ मिनटों में आपको ये मालूम चल जाएगा कि एग्जैक्ट आपको करना क्या चाहिए। ठीक है, अनुभव लेना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। आप, मुझे नहीं मालूम कि आपका चैनल एक साल पुराना है, दो साल पुराना है, कितना पुराना आपका चैनल है, या फिर आपने हाल ही में दो तीन महीना हुआ स्टार्ट किए हैं, मुझे नहीं मालूम है। लेकिन गौर से सुनेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि एग्जैक्ट आखिर ग्रो हो क्यों नहीं रहा है, कहाँ गलती आप कर रहे हैं। और आप सुनोगे ही नहीं तो फिर फिर कैसे काम चलेगा, क्योंकि मैं या कोई भी आपको बताएगा, जो भी आपको बताएंगे उनकी बात को पहले आपको सुनना पड़ेगा। तो चलिए मैं बिना किसी देरी का स्टार्ट करता हूं। चैनल पे नए हैं Mobile wala Youtuber, सब्सक्राइब करके रखिएगा और वीडियोज को भी लाइक अवश्य कीजिएगा, क्योंकि 2025 में आपको जल्दी से ग्रोथ ग्रोथ पाना है तो सुनना ही पड़ेगा। आपका चैनल दो साल पुराना है तो उसके लिए क्या करना है, उसके लिए अलग काम है। और आपका चैनल यदि दो तीन महीना हुआ तो उसके लिए क्या करना है, ये दोनों का ना अलग अलग काम है। बहुत सारे लड़कों के चैनल्स पे एक हज़ार सब्सक्राइबर पूरा हो चुका है, चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम भी पूरा हो चुका है और मोनेटाइज भी हो चुका है। और बहुत सारे लोगों का एक हज़ार सब्सक्राइबर अभी पूरा नहीं हुआ है और मोनेटाइज भी नहीं हुआ है, ठीक है, वॉच टाइम भी पूरा नहीं हुआ है, यानी कि अभी वो बिल्कुल फ्रेश चैनल फ्रेश चैनल है, उस पर पैसे वैसे अर्न नहीं करते हैं। और मुझे लगता है अस्सी परसेंट तो लोग ऐसे मेरे वीडियोज को देखते हैं जिनका चैनल मोनेटाइज हुआ ही नहीं है। तो करना क्या है, अगर आपका चैनल दो साल पुराना है, दो साल पुराना है और आपने वीडियोज बहुत बनाया है लेकिन एक हज़ार सब्सक्राइबर पूरा नहीं हो रहे हैं, चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम पूरा नहीं हो रहा है, तो मैं आपको एक रिकमेंड कर रहा हूँ, एक जो मेरा पहला टिप्स है, मैं आपको पांच टिप्स बताऊंगा। पहला टिप्स ये है कि आप अपना चैनल को नया बना लीजिएगा। नया बनाने का मतलब है कि आप एक न्यू चैनल को क्रिएट कर लीजिएगा। अब मैं ये ऐसा क्यों कह रहा हूँ, अब आप कहोगे सर मैं तो दो साल से मेहनत कर रहा हूँ, मैं तो छः महीने से मेहनत कर रहा हूँ, मेरे को तो काफ़ी दिन हो गए, मैंने काफ़ी वीडियो अपलोड किया, तो उसका क्या होगा। देखिए, वीडियोज बनाने से और अपलोड करने से नहीं होता है, आपको पैसे कमाने से मतलब है। कोई भी व्यक्ति YouTube पे आखिर आया ही क्यों, उसका मेन मोटिव यही है, पैसा चाहिए। तो जब ये आप दो साल से मेहनत कर रहे हैं और आप पैसा ही नहीं कमा रहे हैं, तो मैं आपको अनुभव की बात बता रहा हूँ, आप मानो या ना मानो, मर्जी आपके ऊपर है, आपके हाथ में Mobile है, मैं तो पकड़ करके कुछ करने वाला हूँ नहीं।
आपको एक नया फ्रेश चैनल क्रिएट कर लेना चाहिए, ठीक है। और नया चैनल जब क्रिएट करेंगे ना, तो जितना भी आपने वीडियोज बनाया है, जितना भी आपने अनुभव लिया है, थंबनेल बनाया है, टाइटल, टैग, डिस्क्रिप्शन जो भी लिखा है, ये सारा अनुभव आपको पता है। और इस अनुभव से जब आप नए चैनल्स पे काम करेंगे, YouTube ना आजकल के डेट में मैं देख रहा हूँ, क्योंकि मेरे पास भी बहुत सारे चैनल हैं, हर चैनल पे मैं काम करते रहता हूँ, तो जो सबसे मेरा पुराना वाला जो चैनल है ना, उस पर व्यूज उतना नहीं आता है जितना कि नए वाले पे आता है। आदमी वही है, बोल मैं मैं ही हूँ ना, मैं ही बता रहा हूँ, मैं ही सिखा रहा हूँ, उस पर भी, उस पर भी, उस पर भी, लेकिन उसका जो रीच है, उसका जो इम्प्रेशन है, उतना ज़्यादा नहीं जाता है जितना कि नए वाले का जाता है। अगर आप शॉर्ट बनाते हैं या बनाती हैं, गौर से सुनिएगा, शॉर्ट वाले जो भी लोग बना रहे हैं उनका भी जो नया चैनल है, अगर फ्रेश चैनल है तो मतलब न्यू चैनल है, तो उस पर ज़्यादा रीच जाएगा, ज़्यादा इंप्रेशन YouTube दिखाता है। लेकिन अगर वही पुराना हो चुका है आपका चैनल, साल दो साल तीन साल हो चुका है और थोड़े बहुत पैसे भी कमा रहे हैं या नहीं कमा रहे हैं, तो ये समझिएगा उसका रीच डाउन जाता है, वो जल्दी ग्रोथ होता नहीं है। क्यों क्यों मैं ऐसा कह रहा हूँ? क्योंकि मैंने हर साल चैनल बनाया है और एक्सपेरिमेंट किया है, और एक्सपेरिमेंट करने के बाद ये बातें आपको बता रहा हूँ। तो दो साल पुराना है तो आप कोशिश कीजिएगा, अगर ग्रोथ नहीं हो रहा है, मेरे कहने से नहीं, अगर ग्रोथ सच में आपको लग रहा है कि मेरा चैनल ग्रोथ नहीं हो रहा है, तो आप कम से कम एक नया चैनल क्रिएट कर लीजिएगा और उस पर आप वीडियो बनाना शुरू कीजिएगा। ये है मेरा पहला टिप्स। अगर आपका दो तीन महीना हुआ तब ज़रूरी नहीं है, हाल ही में अगर आपने चैनल क्रिएट किया, दो तीन महीना हुआ, आपने पाँच दस सात दस वीडियो डाला है, तब ये ज़रूरत नहीं है। मैं दो साल वालों के लिए ये बात कर रहा हूँ, नया चैनल क्रिएट कर लीजिएगा। अच्छा, जिसका नया चैनल है वो क्या करे? अब जो आगे का जो टिप्स मैं बता रहा हूँ, आगे का जो बातें बता रहा हूँ, चार और बातें, उसको गौर से सुनिएगा। दूसरी जो बात है कि आप एक कैटेगरी का वीडियो बनाइएगा। अगर आप एक नया चैनल बनाए हैं तो उस पर कोशिश कीजिएगा कि एक ही कैटेगरी का वीडियो अपलोड करें, एक ही टॉपिक पे। एक एक टॉपिक का मतलब है कि एक ही वीडियो को बार बार नहीं डालना है, एक कैटेगरी, एक निश पकड़िएगा। देखो इससे होता क्या है, बहुत सारे लोग बात करते हैं ना कि यार एक निश पकड़ो, एक निश पकड़ो, क्या करें हम, वायरल नहीं होता है तो अलग अलग निश पकड़ना पड़ता है, आप ये कह सकते हैं, और मैं भी ऐसा करता था। लेकिन दिक्कत ये होती है ना कि देखो ये बात समझने वाली है, जैसे आप एक निश पे काम कर रहे हो, फॉर एग्जाम्पल आप ब्लॉग शूट कर रहे हो, मोबाइल को ऐसे ले करके और जा करके शहरों में या जंगल में या पहाड़ों पे जहाँ पे भी जा करके ब्लॉग बना रहे हो, तो उससे होता यह है कि YouTube को आपकी वीडियोज़ को सजेस्ट करने में, आपकी वीडियोज़ को लोगों के पास भेजने में बहुत आसानी होती है। वो बहुत जल्द समझ जाता है कि ये जो चैनल है ये ब्लॉग टाइप का है।
अगर आप न्यूज वगैरह बता रहे हैं, समाचार बता रहे हैं, कॉमेडी कर रहे हैं, तो कोशिश ये कीजिएगा कि कॉमेडी से रिलेटेड ही वीडियो अपलोड कीजिएगा, न्यूज़ से रिलेटेड ही वीडियो अपलोड कीजिएगा। देखो लोग गलती यही करते हैं कि एक निश पे काम नहीं करते, कैसे ग्रोथ कर देगा। अगर आप आज कुछ और कर रहे हो, कल कुछ और करोगे, परसों कुछ और करोगे, YouTube किसके पास आपकी वीडियोज को भेजेगा, सोचिएगा जरा। अगर एक आपने देखो ये कीवर्ड के हिसाब से चलता है YouTube ना, मेरे कहने से या किसी के कहने से नहीं चलता है। उसमें जो कीवर्ड डालेंगे, उसमें जो कैटेगरी सेलेक्ट करेंगे, लैंग्वेज सेलेक्ट करेंगे, लोकेशन सेलेक्ट करेंगे, जो टाइटल लिखेंगे, टैग में डालेंगे, डिस्क्रिप्शन लिखेंगे, उससे वो मिला जुला करके वो लोगों के पास सजेस्ट करेगा। जो भी व्यक्ति उस टाइप का कंटेंट देखने को चाहता है, उस टाइप का कंटेंट देखना पसंद करता है, YouTube उनके पास ये आपकी वीडियोज को रिकमेंड करता है, भेजता है। और यही बात लोगों को समझ नहीं आती है। और ये बात जिस दिन आपको पता लग जाएगा, आप एक निश पे ही काम करोगे, अलग-अलग निश पे नहीं जाओगे, अलग-अलग कैटेगरी नहीं सिलेक्ट करोगे। मैं कई वीडियोज में ये बताया भी हूँ कि आपको कैटेगरी सिलेक्ट करना चाहिए अगर एक में नहीं ग्रोथ हो रहा है तब। अब ऐसा भी नहीं है कि आप रोज बदलते रहो। मैंने देखा है बहुत सारे लोग आज कॉमेडी सिलेक्ट कर दिए हैं, कल एंटरटेनमेंट, परसों एजुकेशन, साइंस टेक्नोलॉजी, जो देखते हैं किसी को भी देखा उसके हिसाब से वीडियोज बना दिया, उसके हिसाब नहीं, नहीं ऐसा नहीं होता है। मैं अगर चाहूँ तो मेरे पास जो भी चैनल है तो सब पे अलग अलग कैटेगरी है, अलग अलग निश है, सबका अलग अलग वीडियोज बताने का सब मतलब कैटेगरी मैंने बांट रखा है। ये जो मेरा Mobile wala Youtuber चैनल है जिस पे मैं आपसे बात कर रहा हूँ, इस पे मैंने सिर्फ आप YouTube के ही बारे में बताता हूँ। youtube tips होता है, YouTube की जानकारी होती है, YouTube का कोई नया अपडेट आता है, ठीक है, इसके बारे इसके रिलेटेड मैं वीडियोज बनाता हूँ, जिसका कैटेगरी साइंस एंड टेक्नोलॉजी या टेक कैटेगरी में आता है। बहुत सारे लोग पूछते हैं कि सर आपका कौन सी कैटेगरी है, तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी आप जानते होंगे, वो सिलेक्ट कर लीजिएगा अगर इस टाइप का वीडियो आप बनाते हैं तब। एक निश पे काम करना होता है, ये बात याद रखिएगा, एक निश पे काम करना बहुत ज़रूरी है। अब पता नहीं आप समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे हैं, लेकिन मैं आपको समझाने का प्रयास कर रहा हूं। तीसरा बात जो है, title tag description. Title tag description जरूर लिखिएगा। इसको लिखने से जानते हैं क्या होता है, आपकी वीडियोज मैंने शुरू में बताया था कि कीवर्ड के हिसाब से रैंक करता है। जो आपने कीवर्ड डाला है YouTube को, जो आप दिखाएंगे कि भैया ये कीवर्ड है, ये मेरा वीडियोज है। अब ऐसा भी नहीं कि वीडियोज किसी और टॉपिक पे है और आपने टाइटल टैग किसी और का लगा दिया क्योंकि आपको लग रहा है कि कीवर्ड के हिसाब से रैंक करता है तो रैंक कर जाएगा। नहीं, ऐसा नहीं। वीडियोज ना आजकल ना एआई का ज़माना है, आजकल सब कुछ ऑटोमेटिक होता है, समझ जाता है YouTube की इस वीडियोज में क्या है, किस चीज़ के बारे में बात हो रही है, उस हिसाब से आपने टाइटल टैग डिस्क्रिप्शन भी लिखा है तो वो उसी हिसाब से रैंक कर देगा।
अगर थोड़ा सा भी मिसमैच हुआ तो वो फिर रैंक नहीं करेगा, फ्री हो जाएगा, ग्राफ नीचे हो जाएगा और आपके चैनल्स पे, आपके वीडियोस पे व्यूज नहीं आएगा। तो कोशिश कीजिएगा। अच्छा, टाइटल टैग डिस्क्रिप्शन कैसे लिखते हैं, बहुत सारे लोगों को भाई कंफ्यूजन है। मैं अगर अपनी बात करूं तो जो मेरा कैटेगरी है, जो मेरा कैटेगरी के हिसाब से, जैसे अभी आप देखोगे तो इस वीडियोज में ज़्यादा डिस्क्रिप्शन नहीं है, ज़्यादा टैग नहीं है, ज़्यादा टाइटल में कुछ लिखा नहीं होता है। तो अभी क्या है कि मेरा जो ब्राउज फीचर से ज़्यादा लोग देखते हैं, मेरी वीडियोज को सजेस्ट में जाता है, ब्राउज में जाता है, तो व्यूज आ जाता है। और YouTube में टाइटल टैग डिस्क्रिप्शन नहीं भी रहता है ना, फिर भी वो लोगों के पास जाता है अगर वीडियो अच्छा है तब। अगर वीडियोज में आपने कुछ अच्छा बताया है, कुछ बताने का तरीका अलग है, सबसे अलग है, तो YouTube क्या करता है ना, वो रिकमेंड करता ही रहेगा। उसमें टाइटल टैग डिस्क्रिप्शन होगा या नहीं होगा फिर भी वो लोगों के पास जाएगा, ठीक है। ऐसा मैं कई बार कर चुका हूँ। आप इसी वीडियोज को देख लीजिए, इसमें क्या है, आप जा करके चेक कीजिएगा, कुछ नहीं है। देखो टाइटल टैग डिस्क्रिप्शन कैसे लिखें ये मुंह से बताने वाली बात नहीं है, ये समझने वाली बात है। और मैं आपको एक यहाँ चीज़ रिकमेंड करूँगा कि एक ना बुक है, ना पैसा है ना नौकरी है क्या करें, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, YouTube के बारे में है। आप जा करके उसको खरीद करके परचेज कीजिएगा, परचेज करके उसको पढ़िएगा, है ना, खरीद करके परचेज कीजिएगा नहीं, उसको पढ़िएगा। उसमें टाइटल टैग डिस्क्रिप्शन थंबनेल क्या है, कैसे है, कैसे लिखते हैं, ये सारी जानकारी उसमें है। अब आप इसको लग रहा होगा कि यार ये किताब पढ़ने से थोड़ी होगा, नहीं होगा तो फिर कैसे होगा, कहीं ना कहीं तो सीखना पड़ेगा, कहीं ना कहीं तो आपको दिमाग लगाना ही पड़ेगा, क्योंकि यही तो सब चीज़ है ना सीखने वाली चीज़। एडिटिंग कैसे होती है, YouTube पैसे कैसे देता है, YouTube से पैसा कब आता है, एडसेंस पिन कब बनाना चाहिए, कब एडसेंस पिन आता है, एडसेंस अकाउंट कब क्रिएट करना चाहिए, ये जितनी भी बातें हैं ना, आप किसी बड़े यूट्यूबर को कमेंट करोगे तो वो रिप्लाई देगा नहीं देगा कोई गारंटी नहीं है, लेकिन किताब में सब कुछ लिखा हुआ है और ये अनुभव का किताब है, आप जा करके उसको खरीद करके पढ़िएगा, ठीक है। टाइटल टैग डिस्क्रिप्शन ये बहुत मैटर करता है, आप मानो या ना मानो, भले मेरे में नहीं है क्योंकि मेरा फेस वैल्यू बना हुआ है, मेरा चेहरा को लोग पहचान रहे हैं, लोग देख रहे हैं, इस वजह से आपको तो कोई पहचानता नहीं है। तो आप जब जब भी मैं नया था तो मेरे को भी कोई नहीं पहचानता, तो मुझे लिखना ही पड़ता था, ठीक है। हर वीडियोज में टाइटल टैग डिस्क्रिप्शन लिखना ही था, पड़ता था। तो ये तीसरा काम है टाइटल टैग डिस्क्रिप्शन वाला, ये बहुत ज़रूरी है। 2025 में जो मैं बातें बता रहा हूँ ना, ये करके देखिएगा। बहुत सारे लोग हैं जो वीडियोज़ बनाते हैं, उनके पास ट्राईपोर्ट नहीं है, माइक नहीं है, ऐसे ही वीडियोज़ बनाए जा रहे हैं मोबाइल फ़ोन से। आपको लगता है कि मोबाइल फ़ोन से केवल आज के ज़माने में ऐसे हो जाएगा, मतलब हवा में उड़ जाए, ऐसा हो, हो सकता है? अरे क्वालिटी मैटर करता है, आपने वीडियोज़ को कितना साफ बनाया है, आवाज़ आपकी लोगों के पास कैसा जा रहा है, अच्छा जा रहा है नहीं जा रहा है। आप ही सोचो ये मेरे वीडियोज़ में अगर झिलमिल झिलमिल चलता रहे या फिर साफ ना देखे तो क्या आप देखोगे?
मेरी जो साउंड है वो आपको सुनाई ना दे, आप सुनेंगे, देखेंगे, छोड़ के चले जाएंगे। किसी के भी वीडियोज में आप जा करके देखेंगे, अगर वीडियोज अच्छा नहीं है तो लोग उसको नहीं देखते हैं। तो माइक, ट्राइपॉड, मोबाइल, ये सब आप खरीद लीजिएगा, ये सारा कुछ लिंक है जो मैं यूज करता हूँ ना, वायरलेस माइक, ये सारा लिंक मैंने दिया हुआ है, जाकर ही खरीद लीजिएगा। देखो YouTube में कामयाब होने के लिए सिर्फ वीडियोज बनाना ही नहीं ज़रूरी होता है, आपको बहुत कुछ मैटर करता है, बहुत कुछ का ध्यान रखना होता है। क्या, जैसे बैकग्राउंड में क्या है, क्या दिख रहा है पीछे, आप नदी में है, पहाड़ में है, खेतों में है, घरों में है, क्या किस जगह पे आप वीडियो शूट कर रहे हैं, ये भी मैटर करता है। ऐसा नहीं कि आप एक ही बैकग्राउंड बार बार दिखाए जा रहे हो, लोग बोर हो चुके हैं उसको देख देख करके। तो मेरे वीडियोज में जा करके देखिएगा, ये सारा कुछ मैं इंप्लीमेंट करता हूँ, तब जाके मैं ग्रोथ पा रहा हूँ, तब जाके मैं आगे बढ़ रहा हूँ, तब जाके मेरे पास इतने सिल्वर प्ले बटन दिख रही है, या फिर जो भी है, पैसा कमा रहा हूँ, जो भी है। ये सब आपको भी करना होगा। सिर्फ बातों से नहीं हो जाता है कि भैया कोई कुछ कह दिया उसको पकड़ के लेके बैठे हो। एक ना फ्रेश माइंड चाहिए, दिमाग एकदम आपका साफ चाहिए, बच्चों के जैसा, जो हरदम सीखने के लिए तैयार हो। आपको रोज टॉपिक सोचना है कि क्या, किस टॉपिक पे वीडियो बनाएं, क्या क्रिएट करें, कौन सा वीडियो चलेगा मार्केट में, कौन सा वीडियो को लोगों की ज़रूरत है, क्या मैं हेल्प कर सकता हूँ, और सबसे उससे भी ऊपर की जो बात है, क्या मुझे आता है, आता है नहीं आते तो पहले उसको सीखना पड़ेगा, सीख करके बताएंगे। ऐसा नहीं कि मुझे YouTube के बारे में सारा कुछ ज्ञान है, सब मुझे पता है, ऐसा नहीं है। लेकिन हाँ, कुछ काम किया हूँ, कुछ मेहनत किया हूँ, उसका रिजल्ट आपको दिख रहा है, तो उसी का अनुभव मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। ये ऐसा भी नहीं है कि मैं जो बोल रहा हूँ सब सौ परसेंट सौ परसेंट सही होगा। हाँ, किसी के लिए सही होगा, किसी के लिए नहीं होगा, लेकिन ऐसा मान के चलिए कि मैं अगर ग्रोथ पा सकता हूँ तो आप भी ग्रोथ पा सकते हैं, आप भी YouTube से पैसा कमा सकते हैं, नाम कमा सकते हैं, दौलत सब कुछ कमा सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ चौथा, थंबनेल, जो आप देखते हो वीडियोज में, वीडियोज को वायरल करने में 90% जो है ना, 90% इसका रोल होता है थंबनेल का। अगर थंबनेल बढ़िया नहीं है तो आपकी वीडियोज वायरल नहीं होगी, ये मतलब पक्की बात है। अगर आपका चेहरा मतलब फेस वैल्यू नहीं बना है तब लोग पहचानते नहीं है आपके चेहरे को, तो थंबनेल तो आपको अट्रैक्टिव बनाना ही पड़ेगा। अच्छा, बहुत सारे लोग कहते हैं यार क्या थंबनेल बनाए, कैसे बनाए, हम हमको तो समझ ही नहीं आ रहा है कि कैसे बनाएं। मैं आपको एक बात बताऊं, मेरे चैनल्स पे एडिटिंग कैसे करें, थंबनेल कैसे बनाएं, चैनल कैसे बनाएं, ये सारा कुछ मेरे चैनल पे आप देखते ही नहीं हो ना। बात ये है, आप तो अब क्या ही मैं बोलूँ यार, मैं तो स्पॉन्सरशिप भी नहीं करता हूँ। मैं चाहता हूँ आप लोग यूट्यूबर बने, और आप लोग YouTube को मुझे सब्सक्राइब नहीं करते, फॉलो नहीं करते, ऐसी भी बात नहीं है, लोग मुझे देखते हैं, बहुत सारे लोगों ने देखा, लेकिन जितने सब्सक्राइबर है उतना व्यूज नहीं आता, मतलब उस हिसाब से नहीं आता। तो सच इंसान को कोई देखना नहीं चाहता है, सुनना नहीं चाहता है, उसको लगता है कि वो अपने फ़ायदे के लिए बोल रहा है। मैं अपने फ़ायदे के लिए आपको नहीं बोल रहा हूँ, आपकी भलाई के लिए बोल रहा हूँ। हाँ, मुझे मालूम है कि एड्स चलेंगे, प्रचार आएगा, थोड़ी बहुत कमाई होगी, लेकिन ये तो मतलब एक नॉर्मल बात है, मैं किसी से पैसा तो नहीं ले रहा हूँ ना। मैंने किताब बनाया कि भैया आप किताब है, लिंक है डिस्क्रिप्शन में देता हूँ कि जाओ वहाँ से खरीदना, कहीं अदर जगह से मार्केट से मत खरीद लेना, नहीं तो पता नहीं कौन कौन सा डुप्लीकेट किताब मार्केट में बना के बेच रहे हैं। लिंक देता हूँ कि नोशन प्रेस का है, वहाँ वहाँ से खरीद मंगाना, आपके घर पे डिलीवरी जाएगी, किताब है वो आपके घर पे आएगा।
तो लोग सोचते हैं इनका इस किताब में इनका फ़ायदा होगा, मेरा कोई फ़ायदा नहीं है। मैं आपको बता दूं, ना ना मैं छापता हूँ ना मैं मैंने एक कंटेंट उसको लिख करके उनको सबमिट किया और वो जो है लोगों के पास भेजते हैं। दस पंद्रह रुपये सत्रह रुपये मुझे मिलता है बस। चार सौ का तीन सौ चार सौ का पता नहीं कितने का price है, आप देख लीजिए जा करके, लेकिन पंद्रह से सत्रह रुपये वो मिलेगा, पता नहीं कब, वो भी गारंटी नहीं है। तो ये आप ध्यान में रखिएगा। ऐसा नहीं कि मुझे फ़ायदा होता है, मैं कोई किताब का कंपनी खोल रखा हूँ, अपना किताब बेच रहा हूँ तो मुझे बहुत अर्निंग हो। अरे आपके मदद के लिए मैंने किया था कि आप एक एक चीज़ ऐसे Mobile में देख देख करके थक जाओगे, आँख थक जाएगी, तो उससे अच्छा है कि आप एक किताब ही परचेज कर लो जिसमें सारा कुछ, हर सवाल का जवाब उसमें लिखा हो, किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं है। इसलिए मैंने बोला था कि उस किताब को मंगा लीजिएगा, लिंक है डिस्क्रिप्शन में। तो मैं बात कर रहा था थंबनेल का। तो थंबनेल आपको एकदम बेहतर बनाना है, बेहतर में भी बेहतर, मतलब कोई भी बंदा देखे तो उस पर क्लिक करे, ऐसा नहीं कि वो देख करके छोड़ दे। जो दुनिया बना रही है उससे अलग। अगर आपको नहीं आता है थंबनेल बनाना, जैसे मैं बता रहा हूँ ऐसा नहीं आता है, तो पचास रुपये में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो थंबनेल बनाते हैं, उनको मेल आपको करते भी होंगे कि थंबनेल बनवाना है, तो उनको थंबनेल लोगों से बनवा सकते हैं यार, बहुत सारे लोग हैं, ठीक है। पचास रुपये दे करके एक थंबनेल बनाओ बढ़िया सा। अगर नहीं पैसा है तो आप खुद मेहनत करो, खुद सीखो। आप कमा रहे हो तो पचास रुपये देने में कोई बुराई नहीं, लेकिन नहीं कमा रहे हैं तो आप मेहनत कीजिए ना कि थंबनेल बढ़िया कैसे बनेगा, अट्रैक्टिव कैसे बनेगा, कैसे लोग वो देखेंगे। थंबनेल का बहुत बड़ा रोल है। ये टाइटल, टैग, डिस्क्रिप्शन पहले मैंने बताया था कि आपको चैनल एक बढ़िया बना लीजिए। दूसरा मैंने बताया कि एक निश पे काम कीजिएगा। तीसरा मैंने बताया था कि टाइटल, टैग, डिस्क्रिप्शन लिखेगा। चौथा मैंने बताया था कि थंबनेल बढ़िया बनाइएगा। और पांचवा और आखिरी बात बता रहा हूँ, इस तरीके से जैसा मैं बता रहा हूँ इस तरीके से तीस वीडियोज बना के रखिएगा। तीस वीडियो रखना नहीं है, गैलरी में नहीं सेव करना। मैं ये कह रहा हूँ आज आपने वीडियोज़ बनाया बढ़िया, उसको अपलोड किया, कुछ दिन के बाद, दो तीन दिन के बाद, चार दिन के बाद बढ़िया सा टाइम लेकर के एक और वीडियो बनाइएगा, ठीक है। उस जो पहली वीडियो जो आपने बनाया है ना, उससे मिलता जुलता नहीं होना चाहिए, उससे अलग होना चाहिए। अच्छा, अब यहाँ पे एक सवाल होगा कि यार कैसा वीडियोज बनाए, कैसा वीडियोज बनाए। मैं आपको बताऊं, आपको एक ऐसा वीडियोज बनाना चाहिए जो YouTube में नहीं है। नहीं समझे? आपको एक ऐसा वीडियो बनाना चाहिए जो YouTube में अभी है ही नहीं, एक ऐसे टॉपिक पे। अब आप कहोगे यार ऐसा कौन सा टॉपिक है, मैं कह रहा हूँ है, बहुत ऐसे टॉपिक हैं जो YouTube में नहीं है। अगर आप चाहो तो उस टॉपिक पे वीडियो क्रिएट करके उस पर अपलोड करोगे तो वो वायरल हो जाएगा। अब मैं आपको एक एक बताने वाला नहीं हूँ, क्योंकि मैं अगर बताने यही बताने लग जाऊँ तो फिर आप क्या करोगे। या देखो, मैं इसलिए नहीं बता रहा हूँ, आप सोच रहे हो यार इतना ही पता है तो आप बता के नहीं देते, बता देता मैं, लेकिन अब उस पर ना कंपटीशन बढ़ जाएगी, सारे लोग वही चीज़ बनाएंगे, जो भी लोग मुझे देख रहे हैं सारे लोग उसी चीज़ को बनाना शुरू कर देंगे, तो फिर वो कैसे ग्रोथ पाएगा। तो करना क्या है, समझदारी के विषय है ये कि जहाँ पे भी आप रहते हैं, गांव में, शहर में, जिस भी ज़िले में रहते होंगे, जिस भी शहर में रहते होंगे, हर जगह पे कुछ ना कुछ ऐसा चीज़ है जो ऑफलाइन है, ऑनलाइन नहीं हुआ है। ऑनलाइन उसको जानते भी नहीं है। ऑनलाइन वो खेती से रिलेटेड हो सकता है, वो कपड़े से रिलेटेड हो सकता है, वो खान पान से रिलेटेड हो सकता है, वो कोई मंदिर से रिलेटेड हो सकता है, कोई जगह से रिलेटेड हो सकता है, कोई मतलब कुछ भी हो सकता है। गौर से सुन लीजिए जो मैं बता रहा हूँ। आपके शहर में आपके कल्चर से, संस्कार से, सभ्यता से, वस्त्र से, किसी भी चीज़ से रिलेटेड होता हो सकता है। स्टेज प्रोग्राम से हो, ले, ले, स्टेज प्रोग्राम से रिलेटेड भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। आप ढूंढो ना, दिमाग लगाओ कि यार ऐसा कौन सा काम है जो ऑफलाइन अभी ऑनलाइन नहीं हुआ है, मैं उसको ऑनलाइन लाऊंगा बेहतर से बेहतर तरीके से। ठीक है, अब यहाँ तक मैं आपको हिट दे दिया हूँ, अब या इससे ज़्यादा मत पूछना, क्योंकि अगर मैं मैं उसका नाम ले लेता हूँ ना तो फिर वो कंपटीशन उसमें बढ़ जाएगा, फिर आप ग्रोथ नहीं कर पाओगे। वो फिर एक है ना, वो तो खच्चम खच्चम मारा मारी हो जाएगी उस, उस उस काम को लिए। इसलिए मैं वो बताना नहीं चाहता, बताना तो चाहता हूँ लेकिन बता नहीं सकता, मजबूरी है। मैं जानता हूँ कि इसको सुनने के बाद आप वही वही काम करने वाले हो, तो ये दिमाग लगाइएगा जो मैं बताया इससे रिलेटेड कोई ऐसा चीज़ क्रिएट कीजिए, कुछ ऐसा वीडियो बनाइए जो अभी YouTube में है नहीं, ऑनलाइन नहीं आया है, ऑफलाइन में ही वो सब हो रहा है, है ना। सही काम, गलत काम नहीं, सही काम, ये भी ध्यान में रखिएगा। और इस तरीके से 30 वीडियोज बना करके अपने चैनल पे अपलोड कर दीजिएगा, 30 वीडियो। अब उससे होगा क्या, देखिए, और पेशेंस रखिएगा। कोई ज़रूरी नहीं है कि आपने पहला वीडियो डाला और वही वायरल हो जाएगा और बहुत सारा व्यूज आ जाएगा, बहुत रुपया आप कमा लेंगे, ऐसा नहीं है। किसी किसी का एक दो वीडियो से ही ग्रोथ मिल जाती है। बहुत सारे लोग माई फर्स्ट ब्लॉग पहला बार ही बनाएंगे और वो वायरल हो जाएगा। अब ये जा करके माई फर्स्ट ब्लॉग ही मत बनाने लग जाना, मैं आपको हिट दे रहा हूँ कि बहुत सारे लोग ने बनाया है और बना करके उनको पहले दूसरे वीडियो से ही ग्रोथ मिल जाती है। और बहुत सारे लोग 100 वीडियो बना चुके हैं माई फर्स्ट ब्लॉग, सब उनका माई फर्स्ट ब्लॉग ही है, लेकिन वायरल नहीं होता। तो ये क्यों नहीं होता है? क्योंकि किसी को देख करके कुछ करोगे तो कुछ नहीं होने वाला है। अपने मन से कोई आइडियाज, कोई वीडियोज, कोई काम, कोई भी चीज का रिकॉर्ड करके आप अपलोड करोगे अपने दिमाग से, जो आपको लग रहा है कि हाँ ये नहीं है, मैं इसको करूंगा अपने ढंग से, अपने लैंग्वेज में, तो वो ग्रोथ दिलाएगा, वही ग्रोथ दिलाएगा। और आप लोग करते क्या है कि बाकी लोग जो कर रहे हैं ना वैसा ही आप भी करने का प्रयास करते हैं, तो कैसे होगा ये जितनी भी बात। और मैं बताया था आपको कि पेशेंस रखिएगा, मतलब ये अपने अंदर ना एक धैर्य बना के रखिएगा कि 10-15 वीडियोज या 30 वीडियोज भी लग सकता है, कोई ज़रूरी नहीं कि एक ही दो वीडियोज में या 7 वीडियोज में वायरल हो जाएगा, नहीं।
किसी किसी का हो सकता है लेकिन सबका नहीं होगा। लेकिन 30 वीडियो मेरे कहने से जिस हिसाब से मैं बता रहा हूँ, अगर इस हिसाब से आप 30 वीडियोज बना लेते हैं ना, बढ़िया से भी बढ़िया, तो उस तीसों में से कोई 1 2 3 4 जरूर वीडियोज वायरल हो जाएगी और उससे आपका अंटा घंटा जो सब्सक्राइबर है सब पूरा हो जाएगा, मोनेटाइज हो जाएगा। और उस जो भी वायरल हो रहा है उसी से रिलेटेड आप वीडियोज बनाना प्रारंभ कर देना और उसी कंटेंट को, उसी कैटेगरी को पकड़ लेना, उसी से रिलेटेड और वीडियोज इकट्ठा करते जाना, बनाते जाना। आप देखना कि एक सफल यूट्यूबर बन जाओगे। 1000 क्या, 1 लाख, 10 लाख सब पूरे हो जाएंगे। अब बहुत सारे लोगों को कहेंगे भैया पहले अपना 10 लाख पूरा करो, हो जाएंगे, मेरा भी हो जाएगा, हो ही रहा है, दिन ब दिन तो हो ही रहा है। तो यही है सूत्र जो सफल दिलाए बनाएगा आपको। नए यूट्यूबर को ये काम जरूर करना चाहिए, ठीक है। और इस तरीके से करेंगे तो आपको सफलता मिल जाएगी, ये मेरा मानना है। बाकी आपको क्या लगता है, इससे अलग कुछ है क्या? अगर इससे अलग कुछ है तो कमेंट कीजिएगा, क्योंकि जो भी मेरे पास बात थी सत्य बात थी, 100% सत्य, इसमें कोई मिलावट नहीं, कोई झूठ नहीं, कोई शॉर्टकट नहीं, कोई फ्रॉड बात नहीं, बिल्कुल जेन्युइन बात मैं आपको बताया। सब्सक्राइब कर लीजिएगा Mobile wala Youtuber. मैं मिलूंगा फिर आपसे एक नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।